अब आपको दिखाते हैं डक्षनी राज्जों में लगातार हो रही बारश का हाल क्योंकि तेज बारश ने लोगों का जीना मुहाल कर दिया है हालात बेकाबू होते नजर आ रहे हैं पानी में डूबे शहर तेजी से मनराता बार का खत्रा हालाद पस्त प्रशाचन सुस्ट उफान की ये भयावत अस्वीर आंध्रप्रदेश के प्रस्त तिरुपति बालाजी मंदिर के नस्दीक की है जहां से मंदिर दिख रहा है और मंदिर के ठीक पास ये उफ़नता हुआ जरना है जरने में पानी का वेक डराने वाला है जो बताता है कि हालाद कितने गंभीर हो चुके हैं भारी बारिश से मशूर तिरुपति मंदिर तक बेहाल है तीज बारिश से पानी भगवान की घर तक पहुँच गया है तस्वीरे डराने वाली है पारिश का असर मंदिर पर साफ देखा जा सकता है मंदिर की सीड़ियों से पानी बह रहा है मंदिर परिसर में पानी भर चुका है सिर्फ मंदिर ही नहीं मंदिर जाने के लिए घाट रोड सड़क में भी पानी का तेज बहाओ है जिसमें कई लोग फस गये हैं CTD ने मंदिर जाने वाले श्रधालों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हूँ दोनों घाट रोड और पैदल उपर जाने की रास्ते को बंद कर दिया है तिरुमाला शहर भी बेहाल है ये देखिए सड़क पर खड़ी गाड़िया पानियों में दिनकों की तरह बैर रही है लोग जैसे तैसे गाड़ियों को बचाने की जुगत में लगे ये भी देखिए तिरुमाला की सड़कों का हाल जो दरिया बन चुकी है सामान पानी में बहता नजर आ रहा है कई अलागों में पानी की तेज बहाव में सड़के कट गई है बारिश में फसे लोग रस्यों की मदद से सड़के पार करने की कोशिश कर रहे है क्योंकि डर है कि सड़कों पर पानी का बहाव साथ खीच ले जाएगा कुछ ऐसी ही तस्वीरे तमिलाडों की कई और जिलों में भी देखी गई जहां बारिश कहर बनकर लोगों की जिन्दगी को और मुश्किल बना रही हालाद को देखते वे तमिलाडों की कई जिलों में रेड अलर्ट जारी किया गया है राजिक के बारज जिलों में बारिश की आशंका से छुट्टी घोशित कर दी गई है सिर्फ तमिल लाडू ही नहीं बलकि देश के दक्षिनी राजियों में लगातार हो रही बारिश से हालात गंभीर है कई जगा हालात इतने गंभीर हो गये हैं कि लोगों की चान पर बनाई हैं लोगों के खर डूब रहे हैं नदिया उफान पर रोगाता इन इलाकों में अलर्ट जारी कर दिया गया है तमिल नाडू, पुद्दुचेरी और रायल सीमा इसके अलावा करनाटक और तटिये आंध्र प्रदेश में भी बारिश की चेतावनी है दरसल बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव का शेत्र डिप्रेशन में तब्दील हो चुका है जिसकी वज़े से बारिश हो रही है जिसका आस्या राजुत्तरी तमिल लाडू और दक्षिन आंध्र पर पड़ेगा और जिससे भारिबारिश होने की आशंका है जिसका है